Good morning and Jai Hind all of you. Welcome to our YouTube channel. I am your Hindi teacher Pallavi. Students, इसके पहले मैंने आपको अभी तक जो भी हिंदी में पढ़ाया है बेटा आप उसको रिवाइज करते रहिएगा। और आज हम आपको हिंदी व्याकरण पढ़ाने जा रहे हैं। हिंदी व्याकरण में आपके चैप्टर टेन, लेसन टेन क्रिया। क्रिया तो बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है बेटा, आपको इसे पढ़ने में बहुत ही अच्छा आएगा क्योंकि क्रिया को समझना बहुत ही ईजी है। तो चलिए हम आपको समझाते हैं कि क्रिया किसे कहते हैं।
चलिए स्टूडेंट्स, अब हम आपको बता देते हैं लेसन टेन क्रिया, ठीक है। चलिए, जैसा कि आपको पिक में दिख रहा है एक तरफ, सबसे पहले क्रिया समझिए क्रिया क्या है। जैसा कि मैंने आपको कल बताया था कि काम करने, जैसे कि हम जो भी काम करते हैं, है ना, हम जो भी काम कर रहे हैं वो हमारा क्रिया है। खाना पीना, उठना बैठना, दौड़ना, खेलना, कूदना, है ना। तो देखिए पिक में दिखा रहा है कि शेर दहाड़ रहा है, तो दहाड़ना क्रिया है, यानी वो दहाड़ रहा है, कुछ कर रहा है ना, दौड़ नहीं रहा है, वो दहाड़ रहा है, तो दहाड़ना यहाँ पर क्रिया होगी। लड़का कहानी पढ़ रहा है, तो कहानी पढ़ रहा है, कहानी नहीं पढ़ रहा है, तो ये क्रिया है। लड़की गीत गा रही है, तो गाना क्रिया है। माँ खाना बना रही है, बनाना क्रिया है। पिताजी पत्र लिख रहे हैं, लिखना क्रिया है। राकेश साइकिल चला रहा है, चलाना क्रिया है। तो देखिए यहाँ पर लिखा है कि ऊपर के वाक्यों में रंगीन शब्दों पर दहाड़ रहा है, पढ़ रहा है, गा रही है, बना रही है, लिख रहे हैं और चला रहा है, ये सब किसी के काम के होने का पता चल रहा है, तो ये हमारा क्रिया है, ठीक है। क्रिया के बिना वाक्य अधूरा होता है, सही बात है। हम अगर सिर्फ लिख दें पिताजी पत्र, तो क्या कर रहे हैं, जब तक हम उसमें क्रिया नहीं लगाएंगे तब तक क्रिया हमारा नहीं समझ में आएगा कि ये कुछ काम कर रहा है, ये कुछ क्रिया है, ठीक है। तो सही बात है, क्रिया के बिना कार्य अधूरा रहता है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपके यहाँ परिभाषा दिया है कि जिस शब्द से किसी काम के करने या होने का पता चलता है उसे क्रिया कहते हैं। नीचे फिर लिखा है, देखिए नीचे लिखे वाक्य पढ़िए, राम ने बाजार से फल, देखिए यहाँ पर क्रिया नहीं है, तो कोई भी वाक्य यहाँ पूरा नहीं है, तो ये समझिए बेकार है, बिना क्रिया के वाक्य बेकार है, है ना। राधा ने सुंदर नृत्य, क्या कर मैदान में फुटबॉल, क्या कुछ समझ में आ रहा है? नहीं। माली ने पौधों को पानी, डाकिया पत्र, क्या आप इन वाक्यों को समझ पा रहे हैं? नहीं ना। तो ये अधूरी क्रिया है, मतलब ये क्रिया नहीं है। लेकिन हाँ, अगर हम अच्छे से पढ़ें तो यहाँ पर देखिए लिखा है, अब निम्नलिखित वाक्यों को पढ़े। राम ने बाजार से फल खरीदे, खरीदना क्रिया लग गया। माली ने पौधों को पानी दिया, दिया क्रिया है। राधा ने सुंदर नृत्य दिखाया, दिखाना क्रिया है। डाकिया पत्र लाता है, लाना क्रिया है। करण मैदान में फुटबॉल खेल रहा है, खेलना क्रिया है, ठीक। कुछ प्रमुख क्रिया शब्द देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, खाना, रोना, हंसना, सोना, धोना, नहाना, पढ़ना, लिखना, इसको आप पढ़ लीजिएगा अपने से, ठीक है।
फिर यहाँ पर देखिए क्या लिखा है कि वाक्य में जिस शब्द से किसी काम के करने के होने का पता चल, करने या होने का पता चलता है उसे हम क्रिया कहते हैं। क्रिया के बिना वाक्य अधूरा है, जो मैंने अभी आपको समझाया। तो बेटा अब मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को बहुत अच्छे से क्रिया समझ में आ गई होगी, क्योंकि बहुत ही ईजिली ये सब वर्ड्स हैं और ये जो रोज़ हमारे दैनिक जीवन में होते हैं बस वही चीज़ क्रिया होती है। हम हमेशा हर चीज़ करते हैं, करने को ही हम क्रिया करते हैं, कहते हैं, ठीक है। तो आपको अभी फिर भी कोई दिक्कत परेशानी हो बेटा, कोई क्वेरी आपकी होगी तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। और चलिए अब ये वाक्य आपका पूरा हो गया है, तो आई होप आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। Thank you, have a nice day.